Hello everyone and welcome to instant biology by doctor Neelabh. आज जिस टॉपिक के ऊपर हम बात करने जा रहे हैं वो है DNA Replication का Elongation पोर्शन। ऑलरेडी हम लोग DNA Replication में इनिशिएशन पार्ट को डिस्कस कर चुके हैं। आपको पता होगा कि DNA Replication के तीन फेजेस होते हैं। There are three phases of DNA Replication, जिसमें पहला फेज है इनिशिएशन, दूसरा Elongation और लास्ट वाला है टर्मिनेशन, जिसमें हम लोगों ने इनिशिएशन पहले ही देख, देख, देख चुके हैं हम लोग। और मैं रिकमेंड करूंगा कि Elongation वीडियो को देखने से पहले आप इनिशिएशन एक बार देख लीजिए, फिर Elongation पे आइए, आपको ज़्यादा बेहतर समझ में आएगा। दूसरी चीज़, इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा बिकॉज मैंने यहाँ पे कुछ ट्रिक्स डिस्कस करी है। ट्रिक्स इन सेंस जैसे एंटीबायोटिक्स को लर्न करने की ट्रिक्स। आपको पता होगा कि DNA Replication से काफ़ी ज़्यादा एंटीबायोटिक्स के नाम पूछे जाते हैं, तो उसको याद करने की एक ट्रिक डिस्कस करी है। आप लास्ट तक वीडियो देखेंगे तो वो ट्रिक आपको मिलेगी, ठीक। तो चलिए डिस्कस करते हैं व्हाट इज़ DNA Replication और DNA Replication में ये Elongation क्या होता है, ठीक है। तो अगर आप फर्स्ट, अ, जो स्लाइड है आपकी स्क्रीन के ऊपर, अगर आप उसको देखोगे तो इसमें लिखा हुआ है it catalyses the step by step addition of dNTPs units to a growing chain. अब इसका मतलब ये हो गया कि DNTP को स्टेप बाय स्टेप हम एक एक DNTP को, DNTP का मतलब क्या हो गया, डीऑक्सी न्यूक्लियोटाइड ट्राइफॉस्फेट, ठीक है। तो हम लोग लिखते चलते हैं सारी चीज़ों को साथ-साथ में ताकि कोई कंफ्यूजन ना हो। तो DNTP का मतलब क्या हो गया, डीऑक्सी न्यूक्लियोटाइड ट्राइफॉस्फेट। अब डीऑक्सी न्यूक्लियोटाइड ट्राइफॉस्फेट का मतलब क्या हो गया, जैसे कि ATP, जैसे कि GTP, जैसे कि TTP और जैसे कि CTP। यहाँ पे मैं UTP नहीं लिख रहा हूँ, क्यों? क्योंकि UTP यूरिडीन ट्राइफॉस्फेट आपका RNA के अंदर पाया जाएगा और we are talking about dNTPs। अब इसका कहने का क्या मतलब है, आपने ऑलरेडी इनिशिएशन में देखा है कि जो टेम्पलेट स्ट्रैंड है, सपोज करिए कि ये हमारा, uh, let me just switch over, तो जैसे कि आपने ये देखा कि ये हमारा टेम्पलेट स्ट्रैंड था। अब इस टेम्पलेट स्ट्रैंड को आई वांटेड टू कॉपी, तो मैंने यहाँ पे एक प्राइमर ऐड कर दिया था, ठीक है, ये प्राइमर ऐड कर दिया था।
अब इसी प्राइमर का जो एंड पोर्शन होगा उसी को यूज़ करके हमारा डी जो पॉलीमरेज एंजाइम है वो नया स्ट्रैंड को सिंथेसाइज करता हुआ चला जाएगा। तो this is what I want to say over here कि कैसे कैसे जो नया स्ट्रैंड जो ग्रो करेगा वो किस तरीके से ग्रो करेगा, स्टेप बाय स्टेप ग्रो करेगा। कैसे स्टेप बाय स्टेप ग्रो करेगा? एक एक डीएनटीपी का मॉलिक्यूल आएगा, नई ग्रोइंग चेन के ऊपर जुड़ेगा, चेन इलोंगेट होगी, फिर नया डीएनटीपी आएगा, इससे जुड़ेगा, फिर चेन इलोंगेट होगी। इस तरीके से करते करते हमने एक लंबी चेन बना लेंगे। यही मेरा Elongation है। नए नए डीएनटीपीज आएंगे, नए नए डीएनटीपीज जुड़ेंगे और एक लंबी चेन बन जाएगी। तो कुछ इस तरीके से अगर मैं यहाँ पे दिखाने की कोशिश करूँ तो अगर this was my original template strand और यहाँ पे मेरा प्राइमर जुड़ा हुआ है। अब इस प्राइमर का इस्तेमाल करके मान लीजिए ये डी एन टी पी वन आया यहाँ पे, ठीक, ठीक है, तो फर्स्ट डी एन टी पी आया, फिर इसके बाद यहाँ पे सेकंड डी एन टी पी आया, फिर इसके बाद यहाँ पे थर्ड डी एन टी पी आया, फिर फोर्थ डी एन टी पी आया, फिफ्थ डी एन टी पी आया। तो what we are doing is we are elongating the chain, ठीक, इसी को बोल रहे हैं Elongation. अब नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं that three prime O H group of the primer attacks the alpha phosphoryl group of incoming DNTP and pyrophosphate is removed. अब इस पॉइंट का क्या मतलब है, इस पॉइंट को समझने के लिए यहाँ पे ये डायग्राम देखना पड़ेगा। अब अगर आप ये फिगर ठीक से देख रहे हैं तो इस फिगर में आपको ये पता है कि this is our pentose sugar और ये क्या है, ये हमारा नाइट्रोजनस बेस है, this is our nitrogenous base, ठीक है। और इस पेंटोज शुगर पे क्योंकि ये डीएनटीपी है तो इसमें जो फाइव प्राइम कार्बन है, ये फाइव प्राइम कार्बन है, इसके ऊपर फॉस्फेट जुड़ा हुआ है, ठीक। तो वन अगर मैं नंबर करने की शुरू करूँ ना, वन टू थ्री फोर और फाइव, तो फाइव प्राइम पे फॉस्फेट ग्रुप जुड़ा हुआ है, ठीक है। ये आपने फॉस्फेट ग्रुप यहाँ पे देखा हुआ है, ये फॉस्फेट ग्रुप जुड़ा हुआ है, सिंगल फॉस्फेट है क्योंकि पहला ये है, पहला, अ, डी एन टी पी है। और ये यहाँ पे थर्ड थ्री प्राइम पोजीशन पे ओ एच ग्रुप रहा होगा, ठीक है। तो थ्री प्राइम पोजीशन पे ओ एच ग्रुप है, ठीक है। तो यही चीज़, सेम चीज़ मैं यहाँ पे दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। सपोज करिए हम लोग यहाँ से शुरुआत कर रहे हैं, इस स्ट्रक्चर से शुरुआत कर रहे हैं। दैट मीन्स सपोज समझिए कि यहीं से यही मेरा पहला डी एन टी पी है जिससे अपन को स्टार्ट करना है।
तो जो चीज़ें ऊपर बताई वही यहाँ पर देखिए, ये आपका नाइट्रोजनस बेस है, ये आपका शुगर है और ये थ्री प्राइम पोजीशन पे पाया जाने वाला OH ग्रुप है। अब आप ये बात जानते हैं कि OH के ऊपर लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ठीक है। OH के ऊपर क्या होगा, लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होंगे। और ये जो नया DNTP आ रहा है, तो what is this, this is your new DNTP। New DNTP कैसे कह रहे हैं इसको, यहाँ पे शुगर लगा हुआ है, यहाँ पे आपका नाइट्रोजनस बेस है, ये पूरे यहाँ पे थ्री फॉस्फेट ग्रुप्स अटैच्ड हैं, थ्री फॉस्फेट्स। अब इन तीनों फॉस्फेट्स को मैं नाम दे सकता हूँ, ये मेरा अल्फा फॉस्फेट है, ये बीटा फॉस्फेट है और ये गामा फॉस्फेट है। भाई जो शुगर के ज़्यादा नज़दीक होगा उसी को मैं अल्फ़ा कहूँगा, उसके बाद वाले को बीटा और सबसे लास्ट वाले को गामा फॉस्फेट बोलूँगा। अब होगा क्या कि क्योंकि ये फॉस्फेट जो है, ये वाला फॉस्फेट आपका ऑक्सीजन से कनेक्टेड है हर तरफ से, इधर से भी ऑक्सीजन से कनेक्टेड है, इधर से भी ऑक्सीजन से कनेक्टेड है, इधर से भी ऑक्सीजन से कनेक्टेड है और इधर से भी ऑक्सीजन से कनेक्टेड है। तो ये फॉस्फेट के ऊपर स्लाइटली पॉजिटिव चार्ज होगा बिकॉज फॉस्फेट या फॉस्फोरस और आपका जो ऑक्सीजन है उनके बीच में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस है और इस इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस की वजह से ऑक्सीजन जो होगा वो फॉस्फेट से इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ पुल करेगा, जिसकी वजह से फॉस्फेट के ऊपर या फॉस्फोरस के ऊपर P के ऊपर चार्ज पॉजिटिव हो जाएगा। ये मैं कौन से P की बात कर रहा हूँ, ये अल्फा P की बात कर रहा हूँ। इसकी वजह से अल्फा P के ऊपर स्लाइटली पॉजिटिव चार्ज है। ऑक्सीजन जिसके ऊपर लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन था, जो थ्री प्राइम ओ एच ग्रुप के ऊपर पाया जा रहा है, उसके ऊपर स्लाइटली नेगेटिव चार्ज है, नेगेटिव चार्ज है लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स की वजह से। तो ये क्या करता है, अटैक कर देता है किसके ऊपर, इस फॉस्फेट के ऊपर, ठीक है। जैसे ही ये इस फॉस्फेट के ऊपर अटैक करेगा वैसे ही यहाँ से क्या हो जाएगा, यहाँ से आपका दोनों फॉस्फेट यहाँ से रिमूव हो जाएंगे। देखिए ये क्या हो गया, ये पायरोफॉस्फेट का रिमूवल हो गया, पायरोफॉस्फेट रिमूवल। अब पायरोफॉस्फेट का मतलब यही होता है बेटा कि पी पी आई इसको लिखते हैं, दो फॉस्फेट जब साथ में रिमूव हो जाते हैं then it is called as pyrophosphate. अब हुआ क्या होगा, तो ये तो ये वाला बेस तो फर्स्ट बेस था मेरा, I mean to say first nucleotide था, ये वाला इसको हम लोगों ने डिटेल में देखा है, ये मेरा सेकेंड न्यूक्लियोटाइड है। अब इस सेकेंड न्यूक्लियोटाइड में देखिए ये जो हाइड्रोजन लगा हुआ है दिस वुड बी रिमूव्ड, ये हाइड्रोजन यहाँ से निकल चुका है, ठीक, तो है क्या, O ने अटैक किया था किसके ऊपर, P के ऊपर अटैक किया था। तो ये देखिए ये P है, डबल बॉन्ड O यहाँ पे, ये वाला डबल बॉन्ड O लगाया हुआ है यहाँ पे, सिंगल बॉन्ड O माइनस, ये O माइनस है, और इसके बाद ये, ये वाला जो O है ये क्या है, यहाँ पे लगा हुआ है, और इस O से दूसरा न्यूक्लियोटाइड यहाँ पे अटैच्ड है, इस O से दूसरा न्यूक्लियोटाइड यहाँ पे अटैच। तो देखिए ये P था, P से आपके तीन O लगे हुए हैं, एक ये, एक ये, एक ये, और इससे आपका दूसरा शुगर अटैच्ड है, ये वाला बॉन्ड यहाँ पे है। ठीक है, तो अगर आप इसको देखें तो यहाँ पे कौन सा बॉन्ड बन रहा है, अगर मैं इसको अलग पेन से बनाने की कोशिश करूँ तो ये आप जानते हैं ये कार्बन था, इस कार्बन के साथ आया हुआ है ये वाला O, इस O के साथ आया हुआ है ये वाला P, C O P। इसके बाद अगर हम देखें तो ये फिर से O है, O, और ये वाला फिर से C है, ये फिर से कार्बन है। तो ये बॉन्ड क्या हो गया, C O P O C bond. अब एक चीज़ समझिए कि इस सी ओ पी बॉन्ड को और सी ओ पी बॉन्ड को यहाँ पे कौन से बॉन्ड है, यह C O P C O P bond है। एक सी ओ पी बॉन्ड को आप फॉस्फोएस्टर बॉन्ड बोलेंगे, एक सी ओ पी बॉन्ड को आप क्या बोलोगे, फॉस्फोएस्टर बॉन्ड। तो इस वाले को भी आप फॉस्फोएस्टर बॉन्ड बोलोगे, मैं पूरी बात नहीं लिख रहा हूं, आपको समझ में आ रहा होगा। तो अब इन दोनों को जोड़ करके अगर आपको बोलना होगा तो what will you call it, phospho diester bond. इन दोनों को जोड़ करके आप क्या कहोगे, you will call it as a phosphodiester bond. उम्मीद है कि ये चीज़ समझ में आ गई होगी आपको, ये क्लियरली समझ में आ गया होगा। तो किस तरीके से यहाँ पे मैं ये बताने की कोशिश कर रहा था कि किस तरीके से आखिर चेन जो है वो हमारी इलोंगेट होती जाती है, how is the chain elongating. हर थोड़ी थोड़ी देर पे किस तरीके से नया डीएनटीपी आएगा, जुड़ेगा, Elongation होगा, ये किस तरीके से हो रहा है, ये मैं बताना यहाँ पे चाहता था। ठीक है, तो उम्मीद है यहाँ तक समझ में आया होगा। ओके, तो यहाँ पे आपको क्लियर हो गया होगा कि फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड का फॉर्मेशन किस तरीके से होता है, वो यहाँ पे क्लियर हो गया होगा। चलिए अब वापस अपने ओरिजिनल स्लाइड के ऊपर चलते हैं जहाँ से हम लोगों ने डिस्कशन शुरू किया था। तो हम लोगों ने ये वाला पॉइंट भी समझ लिया कि three prime O H group of the primer attacks the alpha phosphoryl group of incoming DNTP and pyrophosphate is removed. और पायरोफॉस्फेट को मैंने बताया पीपीआई यहाँ पे रिमूव हो जाएगा।
नेक्स्ट केस में फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड इज फॉर्म्ड। तो फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड कैसे फॉर्म हुआ वो भी आपको दिखा दिया। पायरोफॉस्फेट्स जो रिमूव हो रहे हैं उसमें से कौन से पायरोफॉस्फेट्स रिमूव हो रहे हैं, बीटा और गामा। यहाँ पे आप देख सकते हो, मैंने लिख करके भी दिखाया था आपको, ये वाला पायरो, ये वाला फॉस्फेट और ये वाला फॉस्फेट रिमूव हो रहा है, क्योंकि दो रिमूव हो रहे हैं इसीलिए इसको पायरोफॉस्फेट रिमूवल बोल रहे हैं। तो बीटा एंड गामा आपके रिमूव हो जाएंगे। तो ये पॉइंट भी हम लोगों ने डिस्कस कर लिया। फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड फॉर्म हो रहा है वो भी डिस्कस कर लिया। नेक्स्ट, Replication जो है it is template dependent mechanism, that means template is required. बिना टेम्पलेट के जाहिर सी बात है कि Replication नहीं हो सकता। Template is required. जब भी आप डीएनए को कॉपी करेंगे तो जिस डीएनए को कॉपी करना है वो डीएनए क्या कहलाएगा, this will be called as template. Okay, तो ये टेम्पलेट डिपेंडेंट मैकेनिज्म होता है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, Mg2+ and Zn2+ are required for DNA polymerase to function. Actually ये जो Mg2+ और Zn2+ है ये डाइवेलेंट कैटायंस हैं जिनका पर्पस जो है वो जो थ्री प्राइम ओ एच है उसका अटैक, जब थ्री प्राइम ओ एच अटैक करता है नए डी एन टी पी के ऊपर, डीएनए पॉलीमरेज वहाँ पे रहता है और कैटलाइज करवाता है फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड के फॉर्मेशन को। तो ये जो अटैक हो रहा है और जो पायरोफॉस्फेट्स निकल करके बाहर आ रहे हैं उनको प्रॉपरली हैंडल करने का काम आपका इस, अ, एम जी टू प्लस और जेड एन टू प्लस को फैक्टर्स के पास होता है। तो उम्मीद है ये भी बात समझ में आ गई होगी। Next, elongation takes place in five prime to three prime direction. अब ये बात हमेशा याद रखिएगा कि Elongation हमेशा एक ही डायरेक्शन में होता है। तो five prime to three prime direction he Elongation का डायरेक्शन है। तो डीएनए पॉलीमरेज हमेशा नए स्ट्रैंड को five prime to three prime direction में ही बनाएगा या सिंथेसाइज करेगा। तो ये हो गया हम लोगों का फर्स्ट जो स्लाइड के ऊपर जितना भी डिस्कशन था वो हम लोगों ने कर लिया। नेक्स्ट स्लाइड की तरफ बढ़ते हैं। अब आप यहाँ पे देखिए, DNA polymerase can differentiate between dNTP and RNTP. कई बार एग्जाम में इस तरीके से क्वेश्चंस आ जाते हैं कि क्या डीएनए पॉलीमरेज, अ, आरएनए को ऐड नहीं कर सकता या आरएनटीपी को ऐड नहीं कर सकता। तो इसका आंसर है नहीं ऐड कर सकता। इसके पीछे रीज़न क्या है, अगर आप अपनी स्क्रीन पे देखें तो ये जो स्ट्रक्चर है this is of R N T P, R N T P, ये आर एन टी पी का स्ट्रक्चर है और ये डी एन टी पी का स्ट्रक्चर है।
ठीक है, तो आर एन टी पी के पास टू प्राइम पोजीशन पे भी ओ एच है एंड थ्री प्राइम पोजीशन पे भी ओ एच है, लेकिन डी एन टी पी की बात करूं तो इसके पास सिर्फ थ्री प्राइम ओ एच पे ही, थ्री प्राइम पोजीशन पे ही ओ एच है। तो कहने का मतलब है कि they are structurally different from each other. अगर स्ट्रक्चरली डिफरेंट है तो डीएनए पॉलीमरेज की जो एक्टिव साइट होगी उस एक्टिव साइट पे बाइंड कर पाना डीएनटीपी के बस की ही बात है, क्योंकि डीएनटीपी जो है वो स्ट्रक्चरली सिमिलर है एक्टिव साइट के। तो डीएनए पॉलीमरेज की एक्टिव साइट पे सिर्फ डीएनटीपी ही बाइंड कर पा रहा है और डीएनटीपी और आरएनटीपी में काफ़ी अंतर है स्ट्रक्चर में, तो इसी वजह से आरएनटीपी यहाँ पे बाइंड नहीं कर सकता। और अगर डीएनए पॉलीमरेज की एक्टिव साइट पे आरएनटीपी बाइंड नहीं कर पाएगा तो जाहिर सी बात है कि आरएनटीपी का एडिशन नहीं हो सकता। इतनी चीज़ क्लियर हो गई। तो यहाँ पे ये बात मेंशन भी है कि R N T Ps are sterically excluded from the DNA polymerase active site. ठीक है, तो ये बात क्लियर हो गई होगी। तो R N T P can not get accommodated in the active site of the polymerase, ये भी मैंने यहाँ पर भी मेंशन कर रखा है। इसके बाद आ जाता है ये वाली स्लाइड जिसको हम लोगों ने डिस्कस प्रॉपरली कर लिया था। नेक्स्ट स्लाइड के ऊपर चलते हैं। तो अगर मैं Replication in Prokaryotes की बात कर रहा हूं तो Prokaryotes में जो Replication का जो स्टार्टिंग पॉइंट होता है उसको बोलते हैं ओरिजिन ऑफ Replication. तो it is nothing but the start point of Replication in prokaryotes. Start point of Replication in prokaryotes. Prokaryotes के स्टार्ट पॉइंट, Prokaryotes में Replication का स्टार्ट पॉइंट होता है ओरिजिन ऑफ Replication. ठीक है, अब ये जो ओरिजिन ऑफ Replication है इससे जो इसके यहाँ पे जो Replication फॉर्क बनता है, अगर मैं यहाँ पे बनाने की कोशिश करूँ तो इधर देखिए जो ऑलरेडी बना हुआ है, तो ये Replication ओरिजिन है, this is your origin of Replication. तो ये दोनों ही स्ट्रैंड्स पे है, है ना, ये इस वाले स्ट्रैंड पे भी है और इस वाले स्ट्रैंड पे भी है। ठीक, अगर मैं इसको अपने डायग्राम में बना करके आपको दिखाऊं तो ये कुछ इस तरीके से है। ये हमने डबल स्ट्रैंडेड डीएनए बना दिया और इस डबल स्ट्रैंडेड डीएनए में मान लीजिए यहाँ पे हमारा ओरी साइट है या ओरिजिन ऑफ Replication साइट है। तो अब जो Replication फॉर्क यहाँ पे फॉर्म होगा वो इस तरफ से भी और इस तरफ से भी इसके जस्ट ऑपोजिट, यानी कि ओरिजिन ऑफ Replication के जस्ट ऑपोजिट पाई जाने वाली टर्मिनेशन साइट की तरफ बढ़ता है, टर्मिनेशन साइट। तो ओरिजिन ऑफ Replication पे पाया जाने वाला Replication फॉर्क जो होगा, यानी कि जो यहाँ पे Replication फॉर्क फॉर्म होगा इस तरीके से। अब Replication फॉर्क कैसे फॉर्म होता है, इस तरीके से एक बबल Replication बबल फॉर्म हो जाएगा ये इस तरीके का, और ये दोनों साइड में प्रोसीड करेगा। तो यही चीज़ लिखी हुई है, proceeds to the terminus through the movement of the Replication fork, यही चीज़ यहाँ पे बताई गई है। अब अगर मैं यूकैरियोट्स के अंदर की स्पीड की बात करूँ, that means what is the speed of Replication in eukaryotes, तो आप कहोगे कि it is 1000 base pair per second पर फॉर्क। ठीक है, तो इतनी ज़बरदस्त स्पीड के साथ Replication हो रहा होता है। ठीक है, अब अगर मैं ये, सॉरी यहाँ पे एक चीज़ इसको ठीक कर देना चाहिए, ये Prokaryotes के अंदर है, this is in prokaryotes. जो स्पीड इन Prokaryotes जो है वो 1000 base pair per second पर फॉर्क होती है। और जो, अ, ई कोलाई का, यानी क्योंकि हम Prokaryotes की बात कर रहे हैं, तो जो ई कोलाई के अंदर जो जीनोम का साइज़ है, जो नंबर ऑफ या जो साइज़ ऑफ द जीनोम है, साइज़ ऑफ डीएनए है, वो 4.6 एमबी, अ, पाया जाता है। ठीक है, और उसकी स्पीड कितनी है, 1000 base pair per second पर फॉर्क। लेकिन अगर मैं यूकैरियोटिक सेल की बात कर रहा हूँ तो in case of eukaryotic cell जो स्पीड है वो थोड़ी सी कम है, 100 base pair per second पर फॉर्क। तो यहाँ पे मैंने कंपेयर कर लिया किन चीज़ को, मैंने ऑलरेडी बताया भी हुआ है कि हम लोग Replication को एज ए कंपेरेटिव एनालिसिस पढ़ रहे हैं, तो we are discussing over here the speed, यहाँ पे हमने स्पीड का कंपैरिजन कर दिया। अब देखिए ऑलरेडी मैंने आपको ये दिखाया हुआ था कि जो Replication फॉर्क बन रहा था वो किस तरीके का बन रहा था। Replication ओरिजिन से ही हमारा Replication फॉर्क का बनना शुरू हो रहा था। अब Replication फॉर्क में दोनों ही स्ट्रैंड इन्वॉल्व हो रहे हैं, एक ये वाला स्ट्रैंड भी इन्वॉल्व हो रहा है, ये वाला स्ट्रैंड भी इन्वॉल्व हो रहा है। अब आप एक चीज़ ज़रा गौर से अगर यहाँ पे देखें, मैं इसको रब कर देता हूँ, अगर आप गौर से देखें तो जहाँ पे हमारा ओरिजिन ऑफ Replication है, सपोज यहाँ पे, यहाँ पे ओरिजिन ऑफ Replication है, इधर भी और इधर भी, ये Replication ऑफ ओरिजिन की वजह से मेरा दोनों स्ट्रैंड, चाहे इस वाले स्ट्रैंड की बात करूँ चाहे मैं इस वाले स्ट्रैंड की बात करूँ, ये दोनों स्ट्रैंड्स दो पार्ट में डिवाइड हो गए हैं। एक तो ये लेफ्ट वाला पार्ट, मेरे लेफ्ट वाला, और ये राइट वाला, सिमिलरली ये वाला भी, ये इधर वाला और ये इधर वाला।
इजंट इट? अब मैं बहुत ध्यान से सुनिएगा कि मैं यहाँ पे क्या कहना चाहता हूँ। देखिए, मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि इन दोनों ही स्ट्रैंड्स के ऊपर जो डिवीजन हुआ है ओरिजिन ऑफ Replication के कारण से, जो ये अलग-अलग पार्ट में डिवाइड हुआ है, मतलब इसको हम अपने समझ के लिए डिवाइड बोल रहे हैं, इसमें से पर्टिकुलर एक स्ट्रैंड का जो ये दो हिस्सा हुआ है, एक इधर और एक इधर, इन दोनों हिस्सों पे अलग-अलग तरीके से Replication होगा। सपोज करिए कि मैं इस वाले स्ट्रैंड की अभी बात कर रहा हूं, नीचे वाले स्ट्रैंड की बात बाद में करेंगे, अभी पहले इस वाले स्ट्रैंड की बात कर रहा हूं। अब इस वाले स्ट्रैंड में आपको पता है कि ये जो टेम्पलेट स्ट्रैंड है इसका डायरेक्शन है 5 प्राइम टू 3 प्राइम, ठीक है, इसका डायरेक्शन है 5 प्राइम टू 3 प्राइम। अब ओरिजिन ऑफ Replication पे यहाँ पे एक प्राइमर जुड़ा, आपको पता है कि प्राइमर की वजह से ही शुरुआत होगी, तो प्राइमर का जो, अ, जो डायरेक्शन होगा वो, क्योंकि यहाँ पे टेम्पलेट का डायरेक्शन 3 प्राइम है तो प्राइमर का डायरेक्शन इधर 5 प्राइम हो जाएगा। अब ये बात आपको समझ में आ रही होगी कि टेम्पलेट का डायरेक्शन अगर जो भी है उसका जस्ट रिवर्स होगा आपके, अ, जो भी प्राइमर का, जो भी टेम्पलेट का डायरेक्शन है उसका जस्ट रिवर्स होगा आपका प्राइमर का डायरेक्शन। तो ये 5 प्राइम हो गया और ये 3 प्राइम हो गया। अब आप देख सकते हो कि ये आपका ये जो, अ, रेड वाला है, दिस इज योर हेलिकेज। अब हेलिकेज क्या कर रहा है, हेलिकेज इस डायरेक्शन में तेजी के साथ मूव कर रहा है। अब अगर हेलिकेज इस डायरेक्शन में तेजी के साथ मूव कर रहा है तो क्या होगा, ये 3 प्राइम एंड फ्री है, या दैट मीन्स 3 प्राइम ओ एच यहाँ पे फ्री है। तो इस साइड जो आपका जो ये मेन स्ट्रैंड है जिसकी हम बात कर रहे हैं उसका लेफ्ट हैंड साइड पे कंटिन्यूअस स्ट्रैंड की सिंथेसिस होती चली जाएगी। देख रहे हैं आप, ये देखिए, ये कंटिन्यूअस सिंथेसिस होती चली जाएगी। कैसे? आगे आगे हमारा हेलिकेज भाग रहा है, उसके पीछे पीछे मेरा डीएनए पॉलीमरेज भागता चला जा रहा है और कंटिन्यूअस स्ट्रैंड की सिंथेसिस हो रही है। कंटिन्यूअस इसलिए बोला क्योंकि यहाँ पे बार-बार अलग-अलग प्राइमर जोड़ने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ एक ही प्राइमर यहाँ पे जुड़ा, सिर्फ वन प्राइमर यहाँ पे जुड़ा और उसके बाद सिंथेसिस पूरी हो गई। ठीक, अब इसी स्ट्रैंड के इधर राइट साइड के बारे में बात करते हैं। अब राइट साइड के बारे में अगर आप बात करो तो हेलिकेज जो है वो इस डायरेक्शन में मूव कर रहा है। ठीक, हेलिकेज इस डायरेक्शन में मूव कर रहा होगा यहाँ पे। अब, अब आप देख रहे हो कि धीमे धीमे ये हेलिकेज इस पूरे फॉर्क को धीमे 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 करके इस डायरेक्शन में खोलता जा रहा है। अब ये फॉर्क एक साथ तो पूरा खुल नहीं जाएगा, धीमे धीमे करके खुल रहा होगा। तो अगर ये 3 प्राइम डायरेक्शन है Replication, अ, 3 प्राइम डायरेक्शन है टेम्पलेट स्ट्रैंड का, तो जो मेरा फॉर्क बनेगा, जो मेरा फॉर्क, जो मेरा प्राइमर ऐड होगा, वो प्राइमर का 5 प्राइम एंड इधर होगा और 3 प्राइम एंड इधर होगा।
तो क्या होगा, मुझे यहाँ पे बार बार प्राइमर ऐड करने की ज़रूरत पड़ेगी। क्यों? क्योंकि जो स्ट्रैंड है, जो हेलिकेज है, वो एक बार में तो पूरा स्ट्रैंड ओपन नहीं कर पा रहा है, वो थोड़ा थोड़ा दूरी पे थोड़ा थोड़ा स्ट्रैंड बार बार ओपन कर रहा है। अब कंटिन्यूअस वो ओपन करता जा रहा है, तो जब कुछ अमाउंट ऑफ स्ट्रैंड ओपन हो जाता है तो तुरंत एक प्राइमर लगता है और उसकी सिंथेसिस यहाँ तक हो जाती है, ओरिजिन जहाँ तक था। फिर ये थोड़ा सा हेलिकेज आगे बढ़ता है, फिर यहाँ पे प्राइमर जुड़ेगा, फिर यहाँ तक सिंथेसिस हो जाएगी। इस तरीके से करते करते जैसे हेलिकेज आगे बढ़ा, फिर प्राइमर यहाँ पे लगा, सिंथेसिस हुई, फिर हेलिकेज थोड़ा आगे बढ़ा, प्राइमर लगा, सिंथेसिस हुई, हेलिकेज आगे बढ़ा, प्राइमर लगा, सिंथेसिस हुई। इस तरीके से कई पार्ट में हम इस वाले स्ट्रैंड की सिंथेसिस देख रहे हैं। तो यहाँ पे मल्टीपल प्राइमर्स लगे हुए हैं। अब यहाँ पे देखिए एक प्राइमर इधर है, एक प्राइमर इधर है, ठीक, और उसके बाद अभी और ये खुलेगा तो एक प्राइमर यहाँ पे लग जाएगा, फिर और खुलेगा तो एक प्राइमर कहीं यहाँ पे लग जाएगा। तो इससे जैसे जैसे हेलिकेज आगे बढ़ेगा तो मल्टीपल पार्ट्स में यहाँ पे सिंथेसिस हो रही है। ठीक, इतनी बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? तो अब यहाँ पे देखिए कि Replication ओरिजिन के दोनों साइड में जो स्ट्रैंड की सिंथेसिस हो रही होगी वो दो टाइप की हो रही होगी, एक तो लीडिंग स्ट्रैंड, एक लैगिंग स्ट्रैंड। तो जैसे कि अगर मैं इस वाले स्ट्रैंड की बात करूँ तो ये लीडिंग स्ट्रैंड की सिंथेसिस हो रही है, और इसकी बात करूँ तो यहाँ पे लैगिंग की सिंथेसिस हो रही है। सिमिलरली सेम कॉन्सेप्ट को अगर हम लोग ध्यान में रखें तो इसके ऑपोजिट वाला स्ट्रैंड, जो ये वाला स्ट्रैंड है, ये टेम्पलेट स्ट्रैंड है, इसमें भी यही केस हो रहा है। आधा टेम-, आधा जो टेम्पलेट स्ट्रैंड है वो लीडिंग की तरीके से सिंथेसाइज होगा और जो आधा है वो लैगिंग की तरीके से सिंथेसाइज होगा। तो यहाँ पे देखो आप, ये लीडिंग है क्योंकि ये एक बार में ही सिर्फ एक प्राइमर की जरूरत पड़ी, सिंथेसाइज होने लगा। वहीं पे यहाँ पे देखो इसको बोल रहे हैं लैगिंग क्योंकि बार-बार प्राइमर की जरूरत पड़ रही है मुझे। तो ये कॉन्सेप्ट था कि लीडिंग और लैगिंग स्ट्रैंड एक ही टेम्पलेट स्ट्रैंड पे सिंथेसाइज हो रहे होते हैं। तो ये बहुत बड़ा मिसकंसेप्शन है स्टूडेंट्स को, ये समझ में भी नहीं आता ज़्यादा। तो उम्मीद है कि इतनी चीज़ ये आपको ज़रूर अभी समझ में आ गई होगी। ठीक, चलिए थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं अपने डिस्कशन में और डिस्कस करते हैं। ये हम लोगों ने डिस्कस कर लिया, ये डिस्कस कर लिया, यहाँ पे आते हैं। अब each at each growing replication fork, हर जैसे Replication फॉर्क ग्रो कर रहा होगा, लीडिंग स्ट्रैंड की सिंथेसिस और लैगिंग स्ट्रैंड की सिंथेसिस हो रही होगी, जैसा अभी डिस्कस किया था। तो लीडिंग स्ट्रैंड में क्या हो रहा होगा, synthesis is in the same direction as the movement of the replication fork. मतलब जिस डायरेक्शन में Replication फॉर्क मूव कर रहा होगा, जिस डायरेक्शन में Replication फॉर्क के मूव करने का मतलब जिस डायरेक्शन में मेरा हेलिकेज आगे बढ़ रहा होगा, उसी डायरेक्शन में अगर मेरे स्ट्रैंड की सिंथेसिस हो रही है, then it is called as a leading strand. और वहां पे सिर्फ एक ही प्राइमर की जरूरत पड़ती है। यहाँ पे देखिए लिखा भी हुआ है, It is requiring only single primer. Synthesis 5 prime to 3 prime direction में ही होगी। ठीक, अगर मैं लैगिंग की बात, अच्छा एक चीज़ और थी यहाँ पे कि लीडिंग स्ट्रैंड की सिंथेसिस को आप कंटिन्यूअस बोलते हैं और सिंगल प्राइमर की वजह से होती है, ये मैंने बता दिया। लैगिंग स्ट्रैंड की सिंथेसिस को आप डिसकंटिन्यूअस सिंथेसिस बोलते हैं। यहाँ पे मल्टीपल प्राइमर्स की जरूरत पड़ेगी। Next, after 1000 to 2000 nucleotide of leading strand synthesis, जब 1000 से 2000 लीडिंग स्ट्रैंड सिंथेसिस हो जाएगी ना, मतलब 1000 से 2000 न्यूक्लियोटाइड्स को लीडिंग स्ट्रैंड के ऊपर ऐड कर दिया जाएगा, तब जाकर के लैगिंग स्ट्रैंड की सिंथेसिस फिर शुरू होगी। फिर 1000 टू 2000 ऐड हो जाएंगे लीडिंग पे, फिर लैगिंग की सिंथेसिस शुरू होगी। तो कुछ इस तरीके की कहानी यहाँ पे हो रही है। Next, short pieces of DNA जो फॉर्म हो रहे हैं, जैसे कि यहाँ पे जो आप देख रहे हो ना, ये छोटे-छोटे पीसेज ऑफ डीएनए बन रहे थे। अगर मैं इसको रब करूँ यहाँ पे, ये जो छोटे-छोटे पीसेज ऑफ डीएनए यहाँ पे जो फॉर्म हो रहे, लग बन रहे हैं, चाहे ये इसकी बात करूं चाहे इसकी बात करूं, what are these called as, इसको बोलते हैं ओकाजाकी फ्रैगमेंट्स। क्या बोलोगे इसको? ओकाजाकी फ्रैगमेंट्स बोलोगे। ठीक है, अब ओकाजाकी फ्रैगमेंट्स को लास्ट में क्या करता है, अब हर ब-, जब जितनी बार ओकाजाकी फ्रैगमेंट बन रहे होंगे उतनी बार आपको प्राइमर की ज़रूरत पड़ेगी, या जितने ओकाजाकी फ्रैगमेंट्स होंगे उतने प्राइमर्स की ज़रूरत पड़ेगी। बाद में जितने भी ओकाजाकी फ्रैगमेंट्स बने हैं, अब सपोज करिए कि ये एक ओकाजाकी फ्रैगमेंट है, ये एक ओकाजाकी फ्रैगमेंट है, बाद में सारे ओकाजाकी फ्रैगमेंट को जोड़ दिया जाएगा, इनको जोड़ दिया गया इसके साथ, जब ज्वाइंट, जब इन ज्वाइंट टुगेदर, कैसे जोड़ा जाएगा, लाइगेज के थ्रू। अभी आगे उसको देख लेते हैं। ठीक है, तो उम्मीद है कि इतनी चीज़ यहाँ तक समझ में आई होगी। अब मैं यहाँ पे एक और डायग्राम आपको दिखाना चाहता था कि देखिए यहाँ पे क्या-क्या चीज़ है। ये मेरा लीडिंग स्ट्रैंड टेम्पलेट था और इससे लीडिंग स्ट्रैंड बन रहा है। और एक्चुअली जैसा मैंने बताया कि हर एक पर्टिकुलर एक स्ट्रैंड के ऊपर लीडिंग और लैगिंग दोनों की सिंथेसिस हो रही होगी। यहाँ पे एक ही को दिखाया गया है, कंफ्यूजन नहीं क्रिएट हो इसके लिए। अब ये देखिए यहाँ पे मैं ये दिखाना चाहता था कि ओकाजाकी फ्रैगमेंट, अ, 3 है, ये 2 है, ये 1 है, कितने सारे ओकाजाकी फ्रैगमेंट्स यहाँ पे फॉर्म हो रहे हैं और इन सबको फॉर्म करने के लिए मुझे हर बार प्राइमर की ज़रूरत पड़ रही है। प्राइमर कौन बनाएगा? प्राइमेज बनाएगा, आरएनए प्राइमेज। और हमारा डीएनए की सिंथेसिस कौन करवा रहा है? डीएनए पॉलीमरेज 3, ये मेरा मेन एंजाइम था जो डीएनए को ओपन कर रहा है या Replication फॉर्क की सिंथेसिस कर रहा है, वो कौन है? वो आपका हेलिकेज है। यहाँ पे देखिए सिंगल स्ट्रैंडेड बाइंडिंग प्रोटीन हम लोगों ने पहले ही बात की हुई है, इसका काम क्या है? री एनीलिंग ऑफ डीएनए को रोकना। इसके अलावा हम लोगों ने बात की हुई है स्लाइडिंग क्लैंप की। भाई स्लाइडिंग क्लैंप क्या होता है? स्लाइडिंग क्लैंप का मतलब क्या हो गया? जो आपके पॉलीमरेज को, डीएनए पॉलीमरेज को मूव करवाने में हेल्प कर सके। ठीक है, तो जो क्लैंप होता है उसको हम लोग बोलते हैं, क्लैंप को हम लोग बोलते हैं बीटा, ठीक है, और क्लैंप लोडर को बोलते हैं गामा।
क्लैंप लोडर को बोलते हैं गामा। तो अक्सर ये पूछा जाता है कि डीएनए पॉलीमरेज में क्लैंप क्या होता है, बीटा होता है, क्लैंप लोडर क्या होता है, गामा होता है। ठीक, तो यहाँ पे लीडिंग स्ट्रैंड में देखिए कंटिन्यूअस सिंथेसिस हो रही है। बाद में क्या हुआ, देखिए ये जो ओकाजाकी फ्रैगमेंट 2 है और ओकाजाकी फ्रैगमेंट 1 है, इन दोनों को आपस में जोड़ा। किसने जोड़ा? डीएनए लाइगेज एंजाइम ने। तो ये डीएनए लाइगेज है। ठीक है, यहाँ तक की बात समझ में आ गई। तो ये पूरा का पूरा, अ, Elongation का प्रोसेस था। आप ऑलरेडी पार्ट पार्ट में इसको कई बार देख चुके हैं। आइए आगे बढ़ते हैं। तो ओकाजाकी फ्रैगमेंट्स के साइज़ के बारे में अगर मैं बात करूं तो साइज़ है 1000 टू 2000 न्यूक्लियोटाइड्स इन बैक्टीरियल सेल, और अगर यूकैरियोटिक सेल के बारे में बात करें तो 100 टू 200 न्यूक्लियोटाइड्स की लेंथ होती है यूकैरियोटिक सेल के अंदर। अब कभी भी जब आप Replication की बात करें तो Replication की बात हमेशा सेमी डिसकंटिन्यूअस, Replication में हमेशा बोला जाता है कि Replication is semi discontinuous. तो सेमी डिसकंटिन्यूअस को अक्सर स्टूडेंट्स सेमी कंजर्वेटिव समझ लेते हैं। जैसे कि यहाँ पे मैंने एक डायग्राम बनाया हुआ है। What is this saying? This is telling you about semi conservative mode of Replication. Semi conservative mode of Replication, इसके बारे में मैं फिर से एक कभी वीडियो बना लूँगा semi conservative mode of Replication के बारे में। लेकिन अभी मैं बात करना चाहता हूँ कि सेमी डिसकंटिन्यूअस का मतलब क्या होता है। अब आप जानते हो कि लीडिंग स्ट्रैंड जो होता है, लीडिंग स्ट्रैंड की सिंथेसिस जो है वो कंटिन्यूअस है। लीडिंग स्ट्रैंड की सिंथेसिस कंटिन्यूअस है। और वहीं अगर मैं बात करूं कि लैगिंग स्ट्रैंड की सिंथेसिस क्या है, डिसकंटिन्यूअस है, इट इज डिसकंटिन्यूअस। इसी वजह से हम लोग एक स्ट्रैंड मेरा कंटिन्यूअस सिंथेसाइज हो रहा है, एक डिसकंटिन्यूअस सिंथेसाइज हो रहा है। That is why I am calling it as semi discontinuous mode of Replication. यही वजह है इसको हम semi discontinuous mode of Replication consider करते हैं। नेक्स्ट, ओकाजाकी फ्रैगमेंट्स को आपस में लेटर ज्वाइन कर दिया जाता है कंटिन्यूअस स्ट्रेच बनाने के लिए। एंजाइम का नाम क्या है? लाइगेज या डीएनए लाइगेज आप कह सकते हैं। डीएनए लाइगेज ये काम करता है। तो उम्मीद है कि ये बिल्कुल अच्छे से क्लियर कट समझ में आ गया होगा आप लोगों को। Now let us move on to the next slide. अब अगली स्लाइड में हम लोग यहाँ पे जो मेन डीएनए पॉलीमरेज है ना हमारा, उसके बारे में कुछ बातचीत करने जा रहे हैं। मेन डीएनए पॉलीमरेज कौन सा है? डीएनए पॉलीमरेज 3। इसके बारे में कुछ बात करते हैं। देखिए डीएनए पॉलीमरेज 3 की क्या खास बात है। डीएनए पॉलीमरेज 3 को हम डिस्कस कर सकते हैं दो पार्ट्स के अंदर। एक तो पहले हो गया इसका holo enzyme complex, that means पहले हो गया डीएनए पॉलीमरेज को अगर एज अ होल कंसिडर करते हैं तो इसको हम लोग कह सकते हैं कि it is a holo enzyme complex.
अब इसके अलग-अलग पार्ट्स को डिस्कस करते हैं। होलो एंजाइम कॉम्प्लेक्स तो हो गया क्योंकि इसके अंदर बहुत सारे सब यूनिट्स हैं, बहुत सारे पार्ट्स हैं। जब we are considering it all together then we are calling it as holo enzyme complex. लेकिन अगर हम इसके पार्ट्स पार्ट्स को डिस्कस करें तो यहाँ पे two copies of the catalytic core होती है। अभी मैं सबको बता दूं, फिर मैं डायग्राम के थ्रू भी दिखा दूंगा। Two copies of sliding clamps होती हैं, one copy of sliding clamp loader. अब स्लाइडिंग क्लैंप के बारे में मैंने बताया था अभी भी थोड़ी देर पहले कि ये बीटा होता है। One copy of sliding clamp loader ये गामा कॉम्प्लेक्स कहलाता है। Now this gamma complex is actually bridging the two polymerase three catalytic cores within the DNA polymerase three. अभी भी मैंने बताया आपको कि ये कैटालिटिक कोर के टू कॉपीज हैं। टू कॉपीज इसलिए ज़रूरी हैं क्योंकि हमें साइड बाय साइड दोनों स्ट्रैंड के ऊपर सिंथेसिस करवानी है, इसीलिए टू कॉपीज की ज़रूरत है। और इन दोनों कॉपीज को ब्रिज कौन कर रहा है? गामा कॉम्प्लेक्स ब्रिज, ब्रिज कर रहा है, ठीक है। अभी रिसेंट, आजकल की रिसेंट जो स्टडीज़ है उसमें पता चल रहा है कि एक थर्ड कैटालिटिक कोर भी है, पाया जाता है, लेकिन इसके ऊपर अभी ज़्यादा जानकारी नहीं है। तो अभी हम लोग टू कैटालिटिक कोर्स को लेकर के चल रहे हैं, ठीक। अब कैटालिटिक कोर, कैटालिटिक कोर मतलब जो मेन आपका काम कर रहा है, जो मेन कैटालिसिस कर रहा है, जो मेन Elongation करवा रहा है, उसमें कौन-कौन से पार्ट्स पाए जाते हैं। तो अगर हम लोग देखें तो उसके अंदर कौन-कौन से यूनिट्स हैं, alpha, epsilon, theta sub unit. Catalytic core में अल्फा है, एप्सिलॉन है और थीटा सब यूनिट है, तो ये याद रखिएगा, दिस इज इंपॉर्टेंट, ठीक है। अब दो, अभी जैसे मैंने बताया कि two polymerase three catalytic cores की ज़रूरत क्यों है, because we want to synthesize the leading as well as the lagging strand, दोनों की सिंथेसिस करवानी है। अच्छा, प्राइमर कौन फॉर्म करवाता है? प्राइमेज करवाता है। अच्छा, जब जो, अ, प्राइमर था, प्राइमर को एक्सटेंड कौन करवाया? That means primer was basically RNA in nature, isn't it? Primer का नेचर क्या था? आरएनए इन नेचर था, ठीक। और जब प्राइमेज की बात होती है तो what does the primase do? It, it is forming the primer, forming the primer. तो प्राइमेज का क्या काम था? प्राइमर का फॉर्मेशन। और ये प्राइमेज जो है वो बिल्कुल हेलिकेज के साथ लगभग जुड़ा जुड़ा ही चलता है। हेलिकेज चल रहा होगा, अब अगर मान लीजिए कि हम लोग लैगिंग स्ट्रैंड की सिंथेसिस करा रहे हैं तो जैसे हेलिकेज चल रहा होगा प्राइमेज यहाँ पे प्राइमर सिंथेसाइज कर रहा होगा, फिर आगे हेलिकेज बढ़ रहा होगा प्राइमेज सिंथेसाइज कर रहा होगा, तो कुछ इस तरीके से। तो primase is basically connected with helicase, कुछ इस तरीके की बात हो गई। नेक्स्ट, जो प्राइमर का एक्सटेंशन है that happens because of DNA polymerase three. अब यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट डिस्कशन मुझे यहाँ पे बताना था कि There is a term called as replisome. Replisome क्या होता है ये replisome? DNA polymerase three holo enzyme को प्लस प्राइमेज को प्लस हेलिकेज को, इन सबको अगर हम ऐड कर दें, इन सबको अगर साथ में कंसिडर करें, then we are giving it a collective term called as replisome. ठीक है, तो डीएनए पॉल थ्री, प्राइमेज, हेलिकेज, इन सबको कंसिडर किया साथ में तो it will be called as replisome. अच्छा, तो यहाँ पे हमने एक सीमेटिक डिस्कशन, सीमेटिक डायग्राम लिया है जिसके थ्रू हम देखेंगे कि how does a DNA polymerase three look like. तो जैसे कि मैंने आपको कैटालिटिक सब यूनिट के अंदर बताया था, ये देखिए what is this, this is your catalytic sub unit. अब कैटालिटिक सब यूनिट में हम लोगों ने देखा था कि अल्फा, एप्सिलॉन और थीटा सब यूनिट्स पाए जाते हैं। यहाँ पे देखिए फर्स्ट में अल्फा, एप्सिलॉन और थीटा सब यूनिट आपका कैटालिटिक कोर बनाता है। ये दो कैटालिटिक कोर्स है, यहाँ पे भी है और यहाँ पर भी है। मेन फंक्शन क्या होगा, डीएनए पॉलीमरेज जब Elongation करा रहा है तो these are playing the main role. अब यहाँ पे एक चीज़ और देखिए, ये नीचे एक टाउ है। What is this tau doing? Tau is actually dimerizing the two catalytic cores. Tau क्या करा है, डाइमराइज करा रहा है। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए एक गामा है जिसने दोनों टाउ को होल्ड कर रखा हुआ है, ठीक है, और उसके बाद बाकी कुछ कुछ और सब यूनिट्स हैं, हमने जो इम्पोर्टेंट थे वो यहाँ पे हम लोगों ने पीछे ही या ऊपर ही डिस्कस कर दिया। इसके अलावा अगर मैं बात करूँ तो बीटा और गामा, बीटा क्या होता है, क्लैंप होता है, और गामा क्या होता है, आपका क्लैंप लोडर होता है। ठीक, ये चीज़ें यहाँ पे हमने डिस्कस कर ली। अब नेक्स्ट एक और डायग्राम मैंने यहाँ पे बताया है। इस डायग्राम के थ्रू आप देख सकते हो कि यहाँ पे अगेन ये देखिए अल्फा, एप्सिलॉन और थीटा, ये आपका कैटालिटिक है, यहाँ पे आपका टाउ है दोनों। इस टाउ से नीचे आप देखिए तो ये गामा कॉम्प्लेक्स है। ये जितना भी जो हमने यहाँ पे डायग्राम में देखा था ना, ये पूरा का पूरा this is all called as your gamma complex. Now what is this gamma complex doing? Gamma complex से क्या हो रहा है? गामा कॉम्प्लेक्स का काम है बीटा क्लैंप को लोड करना और अनलोड करना, बीटा क्लैंप को लोड करवाना। अब बीटा क्लैंप क्या है? एक्चुअली डीएनए पॉलीमरेज जो है वो बीटा क्लैंप के थ्रू ही डीएनए स्ट्रैंड को होल्ड करेगा। तो गामा कॉम्प्लेक्स का काम यह है कि बीटा क्लैंप को होल्ड करवा कर डीएनए पॉलीमरेज को स्ट्रैंड के ऊपर जोड़ना, ठीक है। तो gamma complex loads the loads and unloads the beta clamp cyclically for lagging strand synthesis. Cyclically मतलब लोडिंग अनलोडिंग लोडिंग अनलोडिंग। क्यों इतनी बार लोडिंग अनलोडिंग करनी पड़ रही है? क्योंकि याद रखिए लैगिंग स्ट्रैंड सिंथेसिस एक बार में नहीं हो रही है, बहुत पार्ट पार्ट में हो रही है। वहां पे कई सारे ओकाजाकी फ्रैगमेंट हो रहे हैं, तो जितना स्ट्रैंड खुला होगा उतना ही सिंथेसिस होगा, फिर हेलिकेज आगे बढ़ा, फिर उतना ही सिंथेसिस होगा। बार बार डीएनए पॉलीमरेज को लोड अनलोड लोड अनलोड होना पड़ रहा है। अब लोड होने के लिए अगेन बीटा जो क्लैंप है वो आपके डीएनए के ऊपर जुड़ना चाहिए ऐसे, कौन करवाएगा? गामा कॉम्प्लेक्स करवाएगा। बीटा क्लैंप को ऐसे लोड करवा देगा, ठीक है। अब अगर लोड करवाना है, फिर अनलोड करना है, लोड करवाना है, अनलोड करना है, गामा कॉम्प्लेक्स का काम होगा, ठीक। इतनी बात समझ में आ गई होगी। नेक्स्ट आते हैं ईच ओकाजाकी फ्रैगमेंट, जो हर एक ओकाजाकी फ्रैगमेंट है, it requires RNA primer for the previous and RNA primer, हर, मतलब हर ओकाजाकी फ्रैगमेंट को आरएनए प्राइमर की ज़रूरत पड़ती है। एंड उसके बाद जितने भी आरएनए प्राइमर बने होंगे, भाई ओकाजाकी फ्रैगमेंट्स कई सारे होंगे, उन सभी ओकाजाकी फ्रैगमेंट को बनाने के लिए आरएनए प्राइमर की ज़रूरत पड़ी होगी। अब लास्ट में मुझे इन सारे आरएनए प्राइमर्स को रिमूव करवाना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि आरएनए प्राइमर आरएनए से बना हुआ है और जो डीएनए की सिंथेसिस हम करा रहे हैं वो डीएनए है। अब डीएनए और आरएनए साथ में तो जुड़े नहीं होंगे, तो what we will have to do is we will have to remove the RNA. And how is the RNA primer be, how is the RNA primer removed? RNA primer को रिमूव कैसे करेंगे? Through DNA polymerase 1 activity. अब डीएनए पॉलीमरेज 1 के पास एक बड़ी इंटरेस्टिंग एक्टिविटी होती है जिसको बोलते हैं 5 prime to 3 prime exonuclease activity, ठीक है। जनरली, जनरली सब डीएनए पॉलीमरेजेस के पास, all DNA polymerases have 5 prime to 3 prime polymerase activity होती है और 3 prime to 5 prime exonuclease activity होती है। इसको बोलते हैं प्रूफ रीडिंग एक्टिविटी, ठीक है। ये दो एक्टिविटीज हर डीएनए पॉलीमरेज में होती है, but when we are talking about DNA polymerase 1, इसके पास एक एडिशनल एक्टिविटी भी होती है, वो है 5 prime to 3 prime exonuclease activity. ये एक्टिविटी भी इसके पास होती है। इससे काम क्या होता है? इससे होता है आपका primer removal. What happens with this? We are removing the primer, primer की रिमूवल होती है इससे, ठीक है। नेक्स्ट, अब डीएनए पॉलीमर जो गैप्स फॉर्म हुए हैं ना, जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ पे ड्रॉ करके दिखाऊं तो ये मेरा मान लीजिए टेम्पलेट था। अब इस टेम्पलेट के ऊपर ये यहाँ पे ये डीएनए के स्ट्रैंड्स की सिंथेसिस हुई थी, ठीक है। अब यहाँ पे आपका प्राइमर लगा हुआ था, इस जगह पे, फिर इस जगह पे, फिर इस जगह पे। तो what we have to do is we have to remove the primers, इसको, इसको और इसको, इस प्राइमर को रिमूव करना होगा। अब जब ये प्राइमर रिमूव हो जाएगा, when this primer would be removed, तो यहाँ पे गैप्स हो जाएँगे ना। अब गैप की क्या करनी पड़ेगी? गैप की फिलिंग करनी पड़ेगी। गैप कैसे फिल करेंगे? गैप की फिलिंग कौन करेगा? अगेन जिसने गैप्स रिमूव किए थे वही गैप की फिलिंग करेगा। तो DNA polymerase 1 fills the gaps thus created. DNA ligase क्या करेगा? बाकी जो भी फ्रैगमेंट्स आपने बाद में जोड़े, उन सब बाद में ऐड किए, उन सबको इट विल ज्वाइन। तो डीएनए लाइगेज ज्वाइंस एवरीथिंग।
But DNA ligase requires some energy. In case of eukaryotes and archaea, it requires ATP for the functioning. Whereas in case of E. coli, E. coli के केस में उन्हें NAD plus की ज़रूरत पड़ती है। ठीक है, तो ये अगेन बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, इसको याद रखिएगा कि किसके केस में उसको कौन से एनर्जी सोर्स की ज़रूरत पड़ी, एटीपी कब पड़ रही है, एनएडी प्लस की ज़रूरत कब पड़ती है, ये बात पता होनी चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट अगर बात करें तो यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए जो कि है टोपोआइसोमरेज के बारे में। अब अगर आपने कभी आ, कभी आपने अगर रस्सी को देखा होगा तो रस्सी में दो स्ट्रैंड्स होते हैं, है ना। अब अगर एक स्ट्रैंड आपका एक दोस्त पकड़ ले और दूसरा स्ट्रैंड आपने पकड़ लिया और दोनों अलग-अलग डायरेक्शन में इसको खींचिए तेज़ी से, तो क्या होगा, एक पर्टिकुलर जगह पे जाकर के रस्सी जो है वो फंस जाएगी। अगर मैं इस तरीके से इसको बनाने की कोशिश करूं यहाँ पे, तो सपोज ये मेरा डीएनए, ठीक, डीएनए एक रस्सी की तरीके से ही है, इसके दो स्ट्रैंड्स हैं। सपोज मैं यहाँ पे खड़ा हुआ हूँ और मैंने इस रस्सी को पकड़ रखा है और मेरा फ्रेंड जो है वो यहाँ पे खड़ा हुआ है, उसने इस रस्सी को पकड़ रखा है और हम दोनों इसको अपोजिट डायरेक्शन में खींच रहे हैं। मैं इधर खींच रहा हूँ और वो इस डायरेक्शन में खींच रहा है। अब क्या होगा, थोड़ी दूर तक तो ये ओपन होगी, ये जो डीएनए है थोड़ी दूर तक ओपन होगा, बट आफ्टर सम टाइम वो यहाँ पे जाकर के कहीं पे फंस जाएगा, ठीक, बिल्कुल गांठ लग जाएगी उसके ऊपर, फंस जाएगा। क्यों? क्योंकि वहाँ पे what has happened over here, वहाँ पे सुपर कॉइलिंग डेवलप हो गई है। Super coiling has developed. Now in order for progressing the replication, जब हम Replication को अगर आगे प्रोग्रेस कराना चाहते हैं तो we first have to remove this super coiling. अब सुपर कॉइलिंग को रिमूव करने के लिए एक एंजाइम की ज़रूरत होती है। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत बार पूछा गया है। What is the name of the enzyme in case of E. coli? We call it as DNA gyrase. ठीक है, या अगर हम लोग मेन बात करें तो topoisomerase is the name of the enzyme, you call it as topoisomerase. And the specific name is a type of topoisomerase is DNA gyrase. Actually, these topoisomerases can be of two types, topoisomerase 1 and topoisomerase 2. Further, there can be multiple types of classification. बहुत सारे अलग-अलग तरीके के क्लासिफिकेशन हो सकते हैं। तो टोपोआइसोमरेज 1 एंड टोपोआइसोमरेज 2, इसमें से जो डीएनए गायरेज है जिसके बारे में बहुत बार क्वेश्चन आया है, वो डीएनए गायरेज टाइप 2 टोपोआइसोमरेज है।
In case of eukaryotes, ज़्यादातर केसेस में यूकैरियोट्स में टोपोआइसोमरेज वन बी की ज़रूरत पड़ती है। And topoisomerase one B is required for the relaxation of super coils. Relaxation of super coils मतलब जो यहाँ पे सुपर कॉइलिंग होगी उसके रिलैक्सेशन के लिए, ठीक है। अब बहुत सारी ऐसी मेडिकेशंस हैं, बहुत सारी ऐसी फार्मा की कंपनीज हैं जो कि मेडिसिन्स बनाती हैं, और मेडिसिन्स बनाते समय उनको टारगेट ये करना होता है कि whenever they want to kill a particular bacteria, अगर वो एंटीबायोटिक बना रही हैं, if they want to kill a bacteria, then जो भी उन्होंने दवा बनाई है उसका ह्यूमंस में नुकसान कम से कम हो। This is taken into account, ठीक है। अब, अब आप जानते हो, यहाँ पे अभी तक समझ में आ गया होगा कि ह्यूमन बींग्स में पाया जाने वाला topoisomerase, it is different from the topoisomerase present inside bacteria. Bacteria में डीएनए गायरेज पाया जा रहा है, ह्यूमन बींग्स में टोपोआइसोमरेज वन बी पाया जा रहा है, ठीक है। अब अगर हम दवा बना रहे हैं तो what we can do is we can make medicines that are inhibitors of DNA gyrase, क्योंकि इस केस में क्या होगा, हमें नुकसान नहीं होगा, बैक्टीरिया को नुकसान होगा, बिकॉज डीएनए गायरेज सिर्फ बैक्टीरिया में पाया जा रहा है। तो अगर मैं इनहिबिटर्स बनाऊं डीएनए गायरेज के, तो मेरे पास दो चॉइसेस हैं। एक क्विनोलोन एंटीबायोटिक्स बना सकता हूं जिसका एग्जाम्पल है नेलिडिक्सिक एसिड, और एक फ्लोरिनेटेड डेरिवेटिव्स बना सकता हूं जिसका एग्जाम्पल है नॉरफ्लॉक्सासिन, सिप्रोफ्लॉक्सासिन, ठीक। <clears throat> और एक और है नोवोबायोसिन। तो फ्लोरिनेटेड डेरिवेटिव्स में क्या क्या एग्जाम्पल्स हो गए, नॉरफ्लॉक्सासिन, सिप्रोफ्लॉक्सासिन और इधर हो गया नोवोबायोसिन। तो अब नोवोबायोसिन जो है वो गायरेज बी को इनहिबिट करती है। अगर मैं फ्लोरिनेटेड डेरिवेटिव्स में बात करूं तो नॉरफ्लॉक्सासिन और सिप्रोफ्लॉक्सासिन ये गायरेज ए को इनहिबिट करते हैं, ठीक है। तो इसको कंप्लीट करने के लिए, इसको याद करने के लिए एक ट्रिक यहाँ पे ऐड कर रखी है मैंने। नवंबर में नॉर्वे, नामीबिया एंड चाइना जाना है। नवंबर में नॉर्वे, नामीबिया एंड चाइना जाना है। तो नवंबर में क्या मतलब हो गया, नवंबर का मतलब हो गया नोवोबायोसिन, नॉर्वे का मतलब हो गया नॉरफ्लॉक्सासिन, नामीबिया का मतलब हो गया नैलिडिक्सिक एसिड। तो, अ, चाइना का मतलब क्या हो गया यहाँ पे, चाइना, जैसे कि सिप्रोफ्लॉक्सासिन हो गया, सी से चाइना है, सी से सिप्रोफ्लॉक्सासिन, ठीक है। तो ये हम लोगों ने पूरी, अ, डिस्कशन कर लिया कि कौन सी एंटीबायोटिक्स टोपोआइसोमरेज के अगेंस्ट काम करती है। उम्मीद है कि ये पूरा लेक्चर आपको अच्छा लगा होगा और आपका Elongation कम से कम बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो चुका होगा। आप इनिशिएशन के ऊपर भी वीडियो ज़रूर देखिएगा, आपका वो भी कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। एंड करने से पहले मैं एक, अ, इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट को वापस रिपीट करना चाहता हूँ कि हम लोगों ने GATE BT का जो CRASH COURSE है वो स्टार्ट कर दिया है।
CRASH COURSE को स्टार्ट कर दिया गया है फ्रॉम टेंथ ऑफ दिसंबर, लेकिन अभी भी आप इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। इस कोर्स का ड्यूरेशन वन मंथ है और इस कोर्स की जो फीस है वो रुपीज़ थर्टी एट हंड्रेड है। इसमें हम जितने भी इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स है गेट के, important topics for GATE BT, इसको प्रॉपरली बिल्कुल मेथडोलॉजिकली कंप्लीट कराएंगे, बिल्कुल मेथड वाइज कंप्लीट कराएंगे और आपको प्रॉपर पीडीएफ के नोट्स, जो भी हमने पढ़ाया होगा क्लास में उसके नोट्स और साथ ही साथ रिकॉर्डिंग्स भी अवेलेबल करवाई जाएंगी। इसके अलावा आपके टेस्ट्स, रेगुलर टेस्ट्स होंगे पूरे इस वन मंथ के अंदर और प्रॉपर गाइडेंस मिलेगी जिसके थ्रू आप अपनी तैयारी को और बेहतर कर सकते हैं। इन केस अगर आप ये कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं तो हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं 8299134528 पे। इन केस आपको Bioprocessengineering टफ लगती है तो Bioprocessengineering के लिए भी मैंने एक बुक लॉन्च की है जो स्पेसिफिकली लो कॉस्ट है, अफोर्डेबल है और आपको हेल्प करेगी Bioprocessengineering की थ्योरी और न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करने के लिए। अगर आप उसको, अ, परचेज़ करने में इंटरेस्टेड हैं, अगेन आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं इसी नंबर पे। ठीक है, thank you so much and have a good day. और ज़रूर इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करिएगा। पसंद आया है तो इसे लाइक करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you.